krk का review जैसा Bollywood की फिल्मों के लिए रहता है, वैसा ही review Bollywood के लोगों का krk के बारे में रहता है। krk अपने रिव्यूज में Bollywood फिल्मों की धुनाई करते हैं। राधे को लेकर उन्होंने review किया तो salman khan ने उन पर डिफेमेशन केस किया। वासु भागनानी ने कूली नंबर वन film के लिए उनके ऊपर डिफेमेशन केस किया। मनोज बाजपेयी को गंजेड़ी नशेड़ी कहने के कारण मनोज बाजपेयी ने उनके ऊपर डिफेमेशन केस किया। और अब film इंडस्ट्री के एक Director हैं, उन्होंने krk को फिल्मी अनपढ़ कहा है। ये Director और कोई नहीं बल्कि Kabir Khan है, जिनकी film 83 को लेकर वो लोगों की नज़रों में आए हुए हैं कि आखिर इतनी बेहतरीन story, इतना बढ़िया स्टार, इतना सारा पैसा film को बनाने के लिए मिला, उसके बावजूद film इतनी ख़राब क्यों हुई और क्यों film का बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन नहीं आया। Kabir Khan शुरुआत से ही film के फ्लॉप होने का रीज़न ढूंढ रहे हैं कि आखिर मीडिया में ऐसा क्या ऑथेंटिक रीज़न दिया जाए ताकि लोग भी मान जाए कि हाँ, ये film इस कारण से फ्लॉप हुई होगी। इस बार Kabir Khan ने एक नया ही रीज़न बताया है। उनका कहना है कि कुछ मीडिया का सेक्शन है जिसने film की नेगेटिव पब्लिसिटी की, film को खराब review दिया, जिसमें उन्होंने krk के लिए फिल्मी अनपढ़ शब्द यूज किया। krk के लिए Kabir Khan ने कहा कि उन्हें फिल्मों की समझ नहीं है, इसलिए उनके रिव्यूज को सीरियसली नहीं लेना चाहिए। अब Kabir Khan के इसी स्टेटमेंट पर krk का reaction आया है। krk ने ट्वीट के जरिए कहा है, krk ने कहा है कि Kabir Khan कहते हैं कि film को लेकर रिपोर्टिंग जो है वो बहुत अनएथिकल तरीके से की गई है और नेगेटिव की गई है और krk तो फिल्मी इलिटरेट है। तो इस पर krk ने कहा है कि Kabir Khan डिसाइड कर लो कि या तो मैं फिल्मी इलिटरेट हूँ या फिर मैंने खराब रिपोर्टिंग की है, क्योंकि खराब रिपोर्टिंग और फिल्मी इलिटरेट ये दोनों एक साथ नहीं हो सकते। krk ने आगे कहा कि Kabir Khan की पिछली चार फिल्में लगातार डिजास्टर हुई है, जिसमें Phantom, Tubelight, the Forgotten Army और 83 द film. प्रोड्यूसर्स का 400 करोड़ डुबाने के बावजूद Kabir Khan अपने आप को जीनियस बताता है और हमें फिल्मी इलिटरेट। आगे krk कहते हैं कि इन पर यही कहावत सूट होती है, बेशर्मी अब तेरा ही सहारा। कुछ इस तरीके से krk ने एक बार फिर से Kabir Khan की बोलती बंद की है।